हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे और खूब मन लगा के पढ़ाई कर रहे होंगे। So welcome back to biology by Neha and in today's video we will be studying about the important point of fungus Synchytrium. Alright, Synchytrium की फंगस जो है हमने ऑलरेडी पढ़ चुकी है, बट उसके जो कुछ कुछ बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं, जो करेक्टरिस्टिक है synchytrium fungus के, वो आज, आज हम पढ़ेंगे, आज के वीडियो में हम पढ़ेंगे। ये सब पॉइंट्स मैंने वहाँ भी डिस्क्राइब किए हुए हैं, बट वो पूरी ओवरऑल synchytrium की साइकिल है। बट यहाँ पे हम देखेंगे कि synchytrium की लाइफ साइकिल में जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, जो इंपॉर्टेंट करेक्टरिस्टिक है synchytrium के, वो क्या क्या है। ओके, तो सबसे पहला पॉइंट देखते हैं, it causes the most serious disease of potato called black wart disease. Okay, तो ये क्या करती है, बहुत ही सीरियस डिजीज कॉज करती है, that is black wart disease of potato. ठीक है, नेक्स्ट जो है इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट वो है the thallus is unicellular and holocarpic. इसका थैलस क्या होता है, यूनिसेल्यूलर होता है और holocarpic होता है। ओके, holocarpic मीन्स जो इसका वेजिटेटिव स्ट्रक्चर होता है वो ही किस में कन्वर्ट हो जाता है, रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर में कन्वर्ट हो जाता है। थर्ड इसका पॉइंट है, जो थर्ड इंपॉर्टेंट पॉइंट है synchytrium fungus का, वो ये है कि formation of winter spores and summer spore. Synchytrium की लाइफ साइकिल में हमें winter spores and summer spores का फॉर्मेशन देखने को मिलता है। ठीक है, जो Summer spores होते हैं, summer spores are form during asexual reproduction. अब ये आपको याद रखना है कि Summer spores कब बनेंगे। ठीक है, summer spores are form during asexual reproduction. Asexual reproduction जब टेक प्लेस करेगा तब हमें Summer spores देखने को मिलेंगे। वाइल जो विंटर स्पोर होंगे वो कब देखने को मिलेंगे हमें, सेक्सुअल reproduction में, यानी कि सेक्सुअल साइकिल जब टेक प्लेस करेगी उस टाइम पे जो स्पोर्स बनेंगे उनको हम बोलते हैं winter spores. ओके, जो नेक्स्ट इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो ये है कि फॉर्मेशन ऑफ prosorus. ठीक है, synchytrium की लाइफ साइकिल में हमें ये देखने को मिलता है कि prosorus का फॉर्मेशन होता है। prosorus क्या होता है, ये जो स्ट्रक्चर मैंने यहाँ पे बनाया है, ये <clears throat> ये क्या है, एक बैग लाइक समझ लीजिए आप, एक बैग लाइक सैक के अंदर बहुत सारे स्मॉल स्मॉल कंपार्टमेंट होंगे और उसके अंदर क्या होगा, मल्टी न्यूक्लिएटेड स्ट्रक्चर होंगे। ठीक है, ये हमें एक अलग बैग दिख रहा है, ये एक अलग बैग दिख रहा है और इसके अंदर क्या है, मल्टी न्यूक्लिएटेड स्ट्रक्चर है। और ये स्ट्रक्चर क्या किस में डेवलप होंगे, जू स्पोर्स में डेवलप होंगे। ठीक है, ये स्ट्रक्चर किस में डेवलप होंगे, जू स्पोर्स में डेवलप होंगे। तो ये स्ट्रक्चर को हम क्या बोलते हैं, prosorus बोलते हैं। और ये स्ट्रक्चर हमें कहाँ देखने को मिलता है, synchytrium की लाइफ साइकिल में देखने को मिलता है। ठीक है, अब ये एक, ये पूरा एक कंपार्टमेंट है, इसके अंदर सब कंपार्टमेंट प्रेजेंट है। ठीक है, ये पूरा एक कंपार्टमेंट है जिसको हमने बोल दिया prosorus, उसके अंदर छोटे छोटे सब कंपार्टमेंट है जिसको हमने बोला है सोरस। एक कंपार्टमेंट को अगर हम निकाल के देखेंगे तो वो होता है सोरस। ठीक है, इस सोरस के अंदर ये क्या है, मल्टी न्यूक्लिएटेड स्ट्रक्चर है, that is this is the multi nucleated structure. और ये मल्टी न्यूक्लिएट में से एक स्ट्रक्चर क्या बनाएगा, जू स्पोर बनाएगा। ठीक है, अगर एसेक्सुअल साइकिल चलेगी तो वो जू स्पोर का फॉर्मेशन करेगा, अगर सेक्सुअल साइकिल चलेगी तो ये स्ट्रक्चर किसकी तरह बिहेव करने लग जाएगा, गैमेटेंजियम की तरह बिहेव करने लग जाएगा। और इसमें से क्या बनेंगे, जू स्पोर के बदले क्या बनेंगे, गैमेट्स बनेंगे। ठीक है, या तो जूस्पोर्स बनेंगे या फिर गैमेट्स बनेंगे, ठीक है। जो नेक्स्ट है, zoospore behave as gamete during unfavourable condition. और synchytrium की लाइफ साइकिल में क्या होता है, जो जूस्पोर होते हैं वो किसकी तरह बिहेव करने लगते हैं, एज अ गैमेट की तरह बिहेव करने लगते हैं अनफेवरेबल कंडीशन में। जो नेक्स्ट है, जो synchytrium की लाइफ साइकिल में जो जूस्पोर बनते हैं वो कैसे होते हैं, यूनिफ्लैजिलेटेड zoospores होते हैं। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये आपको बहुत अच्छे से समझना और याद रखना है कि जूस्पोर जो होता है synchytrium की लाइफ साइकिल के टाइम पे यूनिफ्लैजिलेटेड होता है। यूनिफ्लैजिलेटेड का मतलब उनमें सिर्फ एक ही फ्लैजिला प्रेजेंट होता है। यहाँ पे मैंने ये जूस्पोर बनाया है, दैट मीन्स यहाँ पे क्या है, ये सिर्फ यूनिफ्लैजिलेटेड है। ये क्या है, यूनिफ्लैजिलेटेड, इनमें सिर्फ एक ही फ्लैजिला प्रेजेंट है, ठीक है। <clears throat> तो ये तो थी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स synchytrium के बारे में। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ और comment कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। मिलती हूँ मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care.